Hello everyone, welcome back to the channel So दोस्तों आज की इस वीडियो में हम compare करने वाले हैं दो smart watch को एक तरफ है Realme Watch 2 Pro and दूसरी तरफ है Deezo Watch Pro दोनों ही smart watch काफी जादा famous है and अभी demand में हैं तो अगर आप confused हैं कि इन दोनों smart watch में से कौन सा आपको purchase करना चाहिए तो इस वीडियो को आप last तक जरूर देखिएगा आपका confusion clear हो जाएगा साथ मेगर आप इस तरह के अच्छे अच्छे product deals and offers में interest रखते हैं तो आप हमारे telegram channel में हमें follow कर लीजिए हम वहाँ पर आपके लिए हर दिन अच्छे अच्छे product deals and offers लाते रहते हैं So let's get straight to the video So दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं दोनों के pricing के बारे में तो Realme Watch 2 Pro का price है 4999 वहीं Deezo Watch Pro का price है 4499 special launch price रखा गया है बाद में ये definitely increase होने वाला है 4999 में तो अगर आप सोच रहे हैं Deezo Watch Pro purchase करने का तो आप इस deal को अभी grab कर लीजे दोनों में आपको दो-दो color options मिल जाते हैं आप अपने choice के इसाब से कोई भी choose कर सकते हैं Realme Watch 2 Pro में मिलता है black और light grey वहीं Deezo Watch Pro में मिलता है black and blue दोनों में 1.75 inches का screen size दिया गया है दोनों compatible हैं Android और iOS के साथ स्वाब आ जाते हैं दोनों के display के उपर तो Realme Watch 2 Pro और Deezo Watch Pro दोनों में मिलता है high resolution display जिसका resolution है 320 x 385 pixels और brightness है 600 nits तो अच्छा brightness मिल जाता है दोनों में जिसकी वज़ा से आप direct sunlight में भी इन smart watches को use कर सकते हैं आपको कोई भी problem नहीं आने वाली है Realme Watch 2 Pro में मिलता है glass back वहीं Deezo Watch Pro में मिलता है polycarbonate body तो आपको Deezo Watch Pro में ज्यादा अच्छा body मिल रहा है as compared to Realme Watch 2 Pro उसके साथ ही always on display दोनों में नहीं मिलता है अगर strap की बात की जाए तो Realme Watch 2 Pro में मिलता है सिर्फ 22 mm का silicon वाला strap लेकिन Deezo Watch Pro में मिलता है 22 mm का sports, leather और silicon तो आपको यहाँ पर options मिल जाते हैं कि आप leather चूज कर सकते हैं silicon चूज कर सकते हैं या फिर sport वाला strap यूज कर सकते हैं लेकिन Realme Watch 2 Pro में आपको silicon वाला ही strap लेना पड़ेगा वहीं mobile control की बात की जाए तो दोनों से ही आप music and camera कंट्रोल कर सकते हैं तो यह सारा features देखके आपको पदा चली गया होगा कि दोनों smart watch almost same हैं बस कुछ-कुछ feature का फर्क है जो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा कि कौन से smart watch में क्या आपको ज़्यादा feature मिलता है दोनों में ही notification का alert मिल जाएगा like call, facebook, whatsapp and other applications के इसके साथ ही दोनों में 390 mAh की battery दी गई है जो 14 days का battery backup देगा ऐसा company claim करती है दोनों में लेकिन यह totally आपके uses की उपर depend करता है कि कैसे आप उस smart watch को use कर रहे हैं दोनों में built-in GPS मिलता है इसके साथ ही दोनों IP68 dust and water resistant है तो अगर आप gym जाते हैं, workout करते हैं या फिर किसी भी sports में involved हैं तो आप इन दोनों ही watch को पहन के जा सकते हैं आपको dust या फिर sweat, hulke water splash से कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है इन दोनों ही smart watch में वो सारे monitor मिलते हैं जो आजकल सारे smart watch में common हो गया है like spo2 monitor, heart rate monitor, sleep monitor तो दोनों में मिल जाता है तो अब हम आपको बताते हैं कि दोनों में से कौन से smart watch में क्या जादा मिलता है जिसकी वज़ा से आपको वो smart watch purchase करना चाहिए तो diesel watch pro 500 रुपे सस्ता है realme watch 2 pro से उसके साथ ही उसमें मिलता है more durable polycarbonate back आपको realme watch 2 pro में glass back मिलता है जिसमें काफी जादा scratches लगते हैं लेकिन इस polycarbonate back में आपको उतने scratches देखने को नहीं मिलेंगे और आप काफी लंबे time के लिए इस smart watch को use कर सकते हैं इसके साथ ही इसमें मिलता है जादा strap option like आप leather चूज कर सकते हैं, sports चूज कर सकते हैं या फिर silicon चूज कर सकते हैं लेकिन realme के watch 2 pro में आपको ऐसा कोई भी option नहीं मिलता है आपको by default silicon का ही strap purchase करना पड़ेगा इन 3 point के अलावा इन दोनों smart watch में कोई भी difference नहीं है almost same है दोनों smart watch तो मैं आपको suggest करूँगा कि आप दोनों में से कोई एक purchase करना चाहते हैं तो आप Deezo का watch pro purchase कर लीजे 500 रुपय सस्ता मिल रहा है इसके साथ ही इसमें polycarbonate bag दिया गया है तो काफी long last करेगा तो मेरा suggestion है Deezo का watch pro तो दोनों में से कौन सा आपको पसंद आया हमें comment section में जरूर बताईएगा और दोनों का best by link मैंने description में दे रखा है तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए product के साथ तब तक देखते रही है product review HD channel thank you have a nice day और दोस्तों हमारे वीडियो के latest update के लिए में instagram और facebook में follow कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो के latest update आपको सबसे पहले मिलती रहे thank you कर दोस्तों कर दोस्तों